Hello everyone, welcome to success with RAI ACADEMY. देखिए, Indian Army को नई यूनिफॉर्म मिल रही है नए साल पर, यानी 2022 में Indian Army को नई यूनिफॉर्म मिल जाएगी। ये यूनिफॉर्म किस तरह की होगी, इसमें क्या बदलाव होंगे, क्या कारण है इसके बदलाव का, और ये कब भारतीय सेना पहनेगी, यानी कि डेट कब होगी उसकी, और इससे पहले क्या-क्या बदलाव हो चुके हैं, इन सभी पॉइंट्स को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे, जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए इस टॉपिक को कवर किया जा रहा है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि Indian Army को जो नया, अ, आप कह सकते हैं परिधान मिल रहा है, नया, अ, यूनिफॉर्म, जो न-, नई यूनिफॉर्म मिल रही है वो कॉम्बैट यूनिफॉर्म है, जो मिक्स कलर से बनी हुई है, इंक्लूडिंग ऑलिव एंड अर्थन। इसमें जो ये जो क-, क-, ड्रेस होगी वो और भी कंफर्टेबल होगी, बोथ समर और विंटर्स, यानी सर्दी और गर्मी दोनों के लिए ये काफ़ी कंफर्टेबल होगी। अगर हम बात करें कि ये बदलाव क्यों किया जा रहा है, तो बदलती ऑपरेशनल ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए जो यूनिफॉर्म है उसमें बदलाव की प्रक्रिया लगभग आप कह सकते हैं 2019 से ही शुरू हो गई थी। इसका मकसद यूनिफॉर्म को आरामदायक बनाना भी था, क्योंकि देखिए वक्त के साथ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी भी काफ़ी बदली है और अब कई तरीके के विकल्प भी मौजूद हैं। इसमें अगर हम बात करें तो आर्मी की कॉम्बैट ड्रेस, समर और विंटर की रेगुलर ड्रेस, ये सभी में बदलाव की कोशिशें की जा रही थी, जिसको अब कर भी लिया गया है। जिन सैंपलों का रिव्यू चल रहा था उसमें फैब्रिक के साथ ही डिजाइन का कंफर्ट लेवल भी देखा जा रहा था। अलग-अलग सैंपल की तुलना करने पर ही फाइनल ड्रेस तैयार की गई है। फिर है कि Indian Army की जो ये कॉम्बैट यूनिफॉर्म है उसके बारे में जान लेते हैं कि ये कब इन्हें मिलेगी। देखिए ये मिलेगी इन्हें 15 जनवरी 2021 को, सॉरी यहाँ पर आएगा 15 जनवरी 2022 को आर्मी डे परेड पर। आर्मी डे परेड पर ये परिधान भारतीय सेना पहन लेगी और इसे डी, अ, डिजिटल डिसरप्टिव बोला जा रहा है, डिजिटल डिस-, अ, डिसरप्टिव पैटर्न से बोला जा रहा है। और जो Indian Army है वो इसको काफ़ी समय से इसकी ज़रूरत भी थी Indian Army को, क्योंकि अभी भी कई ऐसे तरीके थे जिनसे मतलब कि ऐसे व-, अ, वस्त्र थे या कह सकते हैं कि जिससे आर्मी को कहीं ना कहीं गर्मियों में दिक्कत होती थी, तो इससे इसकी ज़रूरत महसूस की जा रही थी। अगर हम बात करें तो कि इससे पहले भी, अ, 3 बार ये बदलाव हो चुके हैं। देखिए भारतीय सेना में ये चौथा सबसे बड़ा बदलाव माना जा रहा है। पहली बार आज़ादी के बाद पाकिस्तान की सेना की वर्दी से अलग इसको रखने की कोशिश की गई थी। अ, रखने के लिए खाकी से जैतूनी हरी रंग किया गया था, क्योंकि खाकी रंग जो था वो पाकिस्तानी सेना का था, जो आज भी है। दूसरी बार 1980 में 1980 में बैटल फिटिंग यानी कार्रवाइयों के दौरान पहने जाने वाली वर्दी को सूती से बदलकर डिसरप्टिव पैटर्न यानी कि डीपी में डीपी बैटल ड्रेस कर दिया गया। तर्क ये था कि देखिए सूती वस्त्र जो होते हैं वो उसके रंग जो है जल्दी उड़ जाते हैं और नई वर्दी से सैनिकों को छुपना काफ़ी आसान हो जाता था, क्योंकि आपने देखा होगा ड्रेस तो। लेकिन इस वर्दी का कपड़ा जो था वो पॉलिस्टर था। अब जब पॉलिस्टर कपड़ा होगा तो कहीं ना कहीं गर्मी में या उमस भरी गर्मी में, जैसे राजस्थान जैसे इलाकों में उन्हें पहनने में आर्मी को बहुत दिक्कत होती थी। लेकिन इस बैटल ड्रेस से मिलती जुलती वर्दियों का इस्तेमाल भी अब दूसरे अर्धसैनिक बल भी करने लगे, जैसे बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ हो गया। तो अलग पहचान देने के लिए ही सेना ने 2005 में अब जो कलर चल रहा है उसको बदला था। पाँच तरीके की वर्दी भारतीय सेना पहनती है। भारतीय सेना में पाँच तरह की वर्दियाँ पहनी जाती हैं। तो पहली सेना की सबसे ज़्यादा पहने जाने वाली जो जनरल ड्यूटी ड्रेस है, जो जैतूनी रंग के पैंट और शर्ट होती है, सर्दियों में पिच कलर की शर्ट के साथ काली टाई और जैतूनी हरी रंग के पैंट और ब्लेजर पहना जाता है। इसके अलावा जैतूनी रंग की अंगोर शर्ट भी सर्दियों में पहनी जाती है। ब्लू पेट्रोल जो होता है वो ड्रेस पहनी जाती है, जिसमें पैंट के साथ बंद गले के कोट के कंधे में रैंक कढ़ाई के जरिए लगा दिए जाते हैं। सिक्स ए मेस या डिनर यूनिफॉर्म होती है, जिसमें काले कोट के साथ पैंट पहना जाता है, लेकिन ये ब्लू पेट्रोल की तुलना में कम पहनी जाती है। जो सिक्स बी, जो एक सिक्स ए आपने देख लिया, अब सिक्स बी जो है वो गर्मियों की मेस ड्रेस है, जिसमें आधी बाह के सफ़ेद शर्ट को रेजिमेंट के मुताबिक डिजाइन के कमर बंद के साथ पहना जाता है, यानी जो वर्दी गार्ड गार्ड ऑफ ऑनर श्रद्धांजलि या सैनिक सम्मान के साथ किए जाने वाले अंतिम संस्कार में पहनी जाती है। इसमें पगड़ी, स्कार्फ, कमरबंद, मेडल और डेकोरेशन के साथ साथ पहना जाता है। गर्मियों में इसमें आधे बाजी की शर्ट या पैंट सर्दियों के उस समय पहने जाने वाली वर्दी होती है। इसके अलावा कार्रवाइयों के समय पहने जाने वाली वर्दी अलग होती है, जिसमें डिसरप्टिव पैटर्न होता है, जिसकी चर्चा हम अभी कर चुके। तो जो पाँच फैक्ट्स हैं Indian Army की जो कॉम्बैट यूनिफॉर्म है उसके बारे में वो भी जान लेते हैं। ये जो disruptive sorry digital disruptive pattern पर है, यानी कि छुपने में आसानी होती है। कॉटन जो होता था वो जल्दी उड़ जाता था कलर उसका, और ये जो सिंथेटिक होता था होता है वो कलर उड़ता नहीं है, तो कहीं ना कहीं सैनिकों को छुपने में, कार्रवाई के दौरान छुपने में आसानी होती थी। यूनिफॉर्म जो है वो काफ़ी डिस्कशन के बाद, मिलिट्री अधिकारियों के डिस्कशन के बाद, दूसरी कंट्रीज़ से तुलना करने के बाद ये ड्रेस अप बनाई गई है। इस यूनिफॉर्म को हर मौसम में पहना जा सकता है। कोई भी सीज़न हो, समर हो, विंटर हो, किसी भी सीज़न में एक तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें मिक्स कलर किया गया है, ऑलिव का और अर्थन का, तो ये भी बहुत अच्छा है। और उसके बाद है यूनिफॉर्म जो है वो कहीं ना कहीं दूसरे जो अर्धसैनिक बल हैं उनसे कहीं ना कहीं अलग होगा और हर कंडीशन के लिए बेहतर होगा। अब ये जो यूनिफॉर्म है वो जनवरी 2022 में, यानी कि 15 जनवरी 2022 में आर्मी डे सेलिब्रेशन पर लॉन्च किया जाएगा, आर्मी उसे पहनेगी और ये यूनिफॉर्म Indian Army की पहले की यूनिफॉर्म से अलग होगी। तो ये कुछ फैक्ट्स थे जो आपके लिए जानना ज़रूरी थे। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।